सत्तर परसेंट बच्चे तो क्लास में ही हार जाते हैं। कैसे? क्लास खत्म होगी ग्रुप वन की, जो बोथ ग्रुप का फीस भरे वो बैग उठाएंगे और चल देंगे, बोलेंगे अगले सेशन में देख लेंगे सर। हम तो यहाँ है ना, हमको तो दिखता है ना, हमको तो पता है ना कितने बच्चे आते हैं, कहते हैं सर ग्रुप टू का पेमेंट कर दिया है, हमको बस अगले अटेम्प्ट में डेफर कर दो। तो कर देंगे भाई, पर क्यों जा रहा है? बोले सर ग्रुप वन ही नहीं हो पाएगा। क्यों? शुरू शुरू में बैकलॉग्स बहुत हो गए सर, हमने ध्यान नहीं दिया, पूरा का पूरा एक्स वाई जेड सब्जेक्ट बाकी है, हमको करना पड़ेगा। करो ना, उसमें भी बेटर वे होते हैं मैनेज करने के, पर नहीं, they what happens is then we tend to give up. हमको लगता है यार छोड़ ना। पर सर देखो आजकल मैं बता दूं ना, नॉर्मल लोगों की कोई कीमत नहीं है। मतलब या तो पढ़ाई मत करो, पर पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो किसी और फील्ड में एक्सेल कर लो। मेरा एक दोस्त था, उसको सीए इंटर में रैंक आया था, रैंक आया उसके बाद उसने डेलॉइट ज्वाइन किया, मेरे साथ ही ज्वाइन किया। छः महीने में उसने पेपर डाल दिया, छः महीने में डेलॉइट में पेपर डाल दिया। मैंने बोला कहाँ नौकरी मिल गई भाई? कहते कहीं नहीं। तो क्यों डाल दिया? तो कहते भाई मेरे को नहीं पता मेरे को क्या करना है, मेरे को नहीं पता मेरे को कहाँ जाना है, बट मेरे को ये पता है कि डेलॉइट में जो काम मिल रहा है ना, ये मेरे को जिंदगी में कभी नहीं करना है। इतनी सी क्लैरिटी थी कि जिंदगी में जो काम मेरे को, ये वाला काम मेरे को नहीं करना है, ये जितने भी काम डेलॉइट वाले दे रहे हैं ना, मेरे को ये काम नहीं करना है। तो बोला पर भाई कोई सिक्योरिटी? बोले क्या security, what is there to lose, we are not getting ten thousand rupees per month ना। कल को जब मैं सीए बन जाऊंगा, जब यही कंपनी मेरे को एक लाख रुपए देगी महीने का, तब मैं वो एक लाख छोड़ के जा पाऊंगा क्या? आज मैं दस हजार में नहीं जा पाऊंगा तो एक लाख छोड़ के जा पाऊंगा क्या? नहीं, मैं तो लूप में फंस गया ना। He took a step out. I could not, even I didn't want to do it, which is apparent, I am not doing it. But he left within six months and then he joined. उसको मार्केट में इंटरेस्ट था, उसने बिना किसी सैलरी ढूंढे हुए वो गया हर एक फर्म में, बोलता है मेरे को कुछ नहीं आता है, मैं बस सीखना चाहता हूँ, मेरे को सैलरी का कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, एकदम टाइम पे आऊंगा, बस मेरे को काम दे दो। This a CA is doing, he is not a, he is not a labourer और समथिंग। एक सीए बनने वाला इंसान, एक स्टूडेंट अकेले अपने दम पे, किसी के रेफरेंस में नहीं, वो ये चीजें कर रहा था मुंबई में बैठ करके, रोज सुबह बैग लेके निकलता था, अलग अलग रोज रात को गूगल कर लेता था कितने सारे फर्म्स हैं जो मार्केट में इन्वेस्टमेंट सिखाते हैं, इक्विटी रिसर्च जो करते हैं, जिसको बोलते हैं equity research, he used to search for it and then उसको एक जॉब मिली, वो जॉब उसको तीन हजार रुपए देती थी और वो सुबह नौ बजे से रात के नौ बजे तक काम करता था। दो चीजें होती थी, एक तो वो खुश रहता था, दूसरा वो बहुत चीजें ऐसी सीखता था जो उसको सीखना है। Sir I cleared CA, he cleared CA, he got a package of thirty six lakh rupees. thirty six lakh rupees. एक सीए की एवरेज पैकेज होती है आठ लाख रुपए, रैंकर हो तो पंद्रह लाख रुपए, बहुत अच्छे रैंकर हो तो बाईस लाख रुपए, बहुत अच्छे मतलब रैंक टॉप रैंक में आ गए और उसके ऊपर तुम और भी अच्छे से इंटरव्यू दे रहे हो, दे रहे, दे रहे हो, सॉफ्ट स्किल्स हो, स्पोकन स्किल्स हो, तो आपको मिलते हैं बाईस लाख रुपए। He got how much? thirty six lakh rupees. Why? Because he was doing what he was interested in doing. He used to read a lot of news. वो उसको जब भी देखो ना, वो कुछ भी कर रहा होता है ना, न्यूज पढ़ रहा हो, उसी, उसी ने मेरे को न्यूज पढ़ने की आदत डलाई है। मतलब मैं उसके साथ चल रहा हूँ, वो न्यूज पढ़े जा रहा है, मतलब मैं भी पढ़ूंगा फिर, और हम लोग न्यूज पढ़ते थे, उसी ने मेरे को न्यूज पढ़ने की आदत डलाई। But he used to read news all the time, because when you read news तुम्हारा दिमाग इतना शार्प होता है कि तुमको चीजें पता होती होती है कहां पे क्या चल रहा है। तुम्हारा साइड बाय साइड तुम्हारा पढ़ाई चल रहा है, तुम्हारा न्यूज चल रहा है, और तुम लोग ना बहुत रिलेट कर पाते हो कि यार हम जा किस तरफ रहे हैं as an India, as an economy, as a world, हम लोग किस डायरेक्शन में जा रहे हैं।
तुमको आज हल्का हल्का पता होगा हम लोग जो ग्रीन एनर्जी, ग्रीन रिसोर्सेज, इन इन सब चीजों की तरफ जाते हैं, पर तुमको ये नहीं पता ना किस तरीके से जा रहे हैं, तो तुमको ये नहीं पता कि उसमें क्या मार्केट में बिजनेस अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो रहे हैं। कभी तुम पढ़ाई से खिसक करके बिजनेस करना चाहो तो कैसे करोगे? सर CA क्लियर करना, CA बन जाना, एक आठ लाख की नौकरी ढूंढना और उसके बाद आठ लाख की नौकरी करना, तीन साल चार साल प्रमोशन के लिए काम करना और शादी कर लेना, it is a mediocre life. हम लोग, तुम लोग यहाँ पे प्रिविलेज्ड हो, पता है तुम लोग यहाँ पे बैठे हो। मेरा एक सीनियर था डेलॉइट में, उसको मैं हर दिन बोलता रहता था, जिग्नेश नाम था उसका, वो मेरा बहुत अच्छा सीनियर था, उसने मेरे को बहुत इंस्पायर किया है लाइफ में। मैं उसको हर दिन बोलता रहता था यार जिग्नेश क्या कर रहे हो, चार साल हो गए CA बने, ग्यारह लाख की नौकरी कर रहे हो, कुछ अच्छा करो ढंग का जिंदगी में, कर क्या रहे हो, डेलॉइट में हो, कुछ अच्छा करो, कुछ बिजनेस विजनेस खोलो, कुछ प्रमोशन वगैरह करो। मैंने उसको करीबन ये डेढ़ साल तक बोला है, ठीक है, डेढ़ साल तक उसने कुछ नहीं किया। एक बार हम बाहर गए थे मरीन ड्राइव, ऑफिस की पार्टी थी, वहां पे मैंने फिर से टोका, रात को एक बज रहे थे, मैंने बोला यार जिग्नेश क्या कर रहे हो, कुछ करो अच्छा जिंदगी में, कुछ बड़ा करो, हमको भी साथ में लेके चलो, कुछ बड़ा करो। तो कहते हैं शुभम बड़ा मतलब क्या होता है, जैसे ग्यारह लाख क्या होते हैं, कुछ अच्छा करो। तो कहते तेरे पापा कितना कमाते, तेरे पापा कितना कमाते? मैंने बोला ये क्या सवाल है, मेरे को नहीं पता। तो कहते पापा कितना कमाते हैं बता ना। तो मैंने कहा बीस एक लाख कमा लेते होंगे। तो तू तू कितना कमाएगा CA बनने का? बोले वही दस ग्यारह लाख, फिर कमाते कमाते बीस लाख पे पहुंच जाएंगे चार पाँच साल में। तो तेरे पापा आज बीस लाख कमाते हैं, तू पाँच साल बाद बीस लाख कमाएगा जब तू CA बन जाएगा। मेरे पापा रिक्शा चलाते हैं, मेरे पापा दिन के तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये घर लाते हैं, और वो जब तीन सौ रुपये घर लाते हैं मतलब महीने का कितना आ रहा है, चार पाँच हज़ार रुपया, मतलब साल का पचास साठ हज़ार रुपया। तो वो साठ हज़ार कमा रहे हैं, उनके सामने मैं बारह लाख रुपए कमा रहा हूँ। मतलब उन्होंने मेरे को साठ हज़ार रुपए के रिसोर्सेज दिए, पढ़ाए, और उसके दम पे मैं बारह लाख रुपए कमा रहा हूँ। तेरे को बीस लाख रुपए के तो रिसोर्सेज वैसे ही मिल गए, तेरे को वो कमाने में पाँच साल लगेंगे। तो तू तो जब हम लोग किसी को बोलते हैं ना तो हम लोगों को नहीं पता होता वो कौन से बैकग्राउंड से आया है, क्या कर रहा है। पर तुम लोग यहाँ अगर बैठे हो ना, मैं ये मानता हूँ तुम लोग बहुत सारे, तू मैं यहाँ खड़ा होना बहुत बड़ा प्रिविलेज है, तुम्हारा यहाँ बैठना बहुत बड़ा प्रिविलेज है। तुम यहाँ पे अगर बैठे हो तो जितनी भी तुमने फीस भरी है वो fees is not a small amount. तो तुम्हारे पास उतना तो प्रिविलेज है कि तुम एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज सोच सकते हो अपने लिए कम से कम। अगर तुम उसमें भी यही सोच रहे हो कि यार मैं ना, तुम्हारा अगर लाइफ का स्ट्रगल ये बन जाता है कि मैं सिर्फ फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करूंगा या एक ग्रुप दूंगा, एक, then you are just not doing anything extraordinary, it is all normal. और ये कोई नहीं बोलेगा दोस्त, तुमको कोई बोलेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि तुमको अच्छी अच्छी बातें सुननी होती है ना, अरे CA बनो, साइन करो, पैसे मिलेंगे, ये सब बातें सच नहीं है। But when you work hard ना, when you work hard, when you work hard, you get reward every day. तुम जब मेहनत करोगे ना, हर छह महीने में तुम्हारे लाइफ में ऐसी कोई चीज होगी जिससे तुमको ना अपने मम्मी पापा के चेहरे में भी खुशी दिखेगी। जॉब करोगे तो कब खुश करोगे मम्मी पापा को? ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, साल में एक बार प्रमोशन होएगा, प्रमोशन होएगा तो जाके मम्मी पापा को बता दोगे प्रमोशन हो गया, एक मिठाई काट लिया, हो गया साल में एक बार। कोई रिकॉग्निशन, कोई कुछ। पर सर उसी जॉब में, I am not saying don't do job, I am saying उसी जॉब में उस जगह काम करो जहां तुम्हारी इच्छा लग रही है, जहां तुम्हारा मन है। तुम इक्विटी रिसर्च में चले गए, अच्छा काम किया तुमने, employee of the year award मिला।
That is when they are actually happy. Promotion तो मिलता ही है ना। What is promotion? तुमको क्या लगता है प्रमोशन तुमने अच्छा काम किया करके मिला? उनको पता है प्रमोशन दूंगा तो और एक साल ये कंपनी में काम करेगा, इसलिए आपको प्रमोशन मिलता है। प्रमोशन में हमारा कोई रोल नहीं होता है, बट वहां पे जब तुम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूट कर रहे हो, that is when you get the results. तो बस life is not suppose to be ordinary boss, an ordinary life is no life. Life is not supposed to be ordinary. It is supposed, but you are at an age where you can change your life in any direction that you want. Even I can change my life in any direction which I want. A 50-year-old guy cannot. Even he can if he has that, that much willpower. But we can change our life in any direction that we want. आज को अगर मैं टीचिंग नहीं करूंगा इधर, if I don't earn from teaching, मेरे को इतना पता है कि मैं कुछ ना कुछ तो कर लेगा। मैं टीचिंग नहीं भी करूंगा ना, मेरे को जॉब नहीं भी मिलेगा ना, तब भी मेरे को पता है need 6 months, 1 year, 1.5 year, मैं टूट जाऊंगा, मैं कुछ भी कर लूंगा, पर मैं कुछ तो करूंगा। मतलब मैं भूखा तो नहीं मरूंगा, ये मेरे को पता है। Even if I clear everything that I have in my bank account, God ऐसा हो नहीं, पर ऐसा कुछ हो भी ना, तो मैंने इतनी बार बाउंस बैक किया है कि मेरे को पता है मैं कर लूंगा। तो वो क्यों पता है सर? वो क्या ओवर कॉन्फिडेंस है क्या? नहीं, वो 3-4 बार मैंने किया ना तो मेरे को समझ आ गया कि मैं किस डायरेक्शन में सोचता हूं और वही मेरा फोर्टे है, उस डायरेक्शन में सोचो और तुम्हारा काम हो जाएगा। पर वो ओवर द टाइम पता चलता है। आज तो नहीं, कभी तुमको बाद में बताऊंगा। आर्टिकलशिप करते हैं लोग 30,000, 40,000। There was a month when I did a very small business and that business turned out to be so big, मैं एक महीने का 3 लाख रुपए कमाया था आर्टिकलशिप के दौरान। कोई नहीं, एक प्लेन सिंपल आइडिया था और 3 लाख रुपए लेजिट कमाया आर्टिकलशिप के दौरान, जब मैं अपना फुल टाइम जॉब कर रहा हूं। तो वो क्यों होता है? क्योंकि तुम्हारे दिमाग में पूरा टाइम चलता रहता है तुमको क्या करना है। मेरे दिमाग में उस समय मोटिवेशन था, मेरे को ना मेरे क्लासेस की फीस भरनी थी। मैंने ऑलरेडी 1.5 साल पहले ca final की फीस भर दी थी 1.5 लाख रुपए। वो क्लासेस मैंने अटेंड नहीं किए, उनको मैंने बोला सर रिन्यू कर दो, तो उन्होंने रिन्यू नहीं किया, तो मेरे को और 1.5 लाख रुपए फीस भरनी थी क्लासेस की। तो मैंने मेरे को अभी घर से तो मांग नहीं सकता था, तो मेरे मन में था मैं फीस अपनी खुद से भरूंगा, I will pay my own fees. In that thought मैं दो-, एक डेढ़ महीने तक सोचता रहा मेरे को फीस चाहिए, फीस चाहिए, फीस चाहिए। आइडिया आया, it clicked and I got the money. Goa की फी-, गोवा की भी फीस हो गई उससे, तो 1.5 लाख रुपए कोचिंग को और 1.5 लाख रुपए गोवा, मैं और मेरे दोस्त। तब तो ऐसा, तब तो ऐसा था, अरे यार ये तो चाहिए ही नहीं था, ये, ये तो आ गया, खर्च कर दो। So the point is guys, actually coming back, हम लोग क्यों इतना लंबा ले गए पता नहीं, पर my point is guys, you will have to just start doing all these things यार। ये बहुत छोटी छोटी चीजें जो आप लोगों ने करनी पड़ेगी। सर मेरे को 3 चीजें बताओगे? सबसे पहले क्या बताओगे? I will study with interest to secure exemption in law. I will give my 200% in this attempt. I will perform better than everyone else.